Coronavirus को लेकर देश भर में कई अध्ययन चल रहे हैं। अब IIT Bombay के अनुसंधानकर्ताओं ने अपने अध्ययन के आधार पर कहा है कि कांच और प्लास्टिक वाली सतहों की तुलना में कागज और कपड़े पर कोरोनावायरस कम दिनों तक जीवित रह सकता है, यानी ये कांच और प्लास्टिक पर ज्यादा दिनों तक जीवित रह सकता है। SARS-CoV-2 virus से होने वाला कोविड-19 श्वसन बूंदों से फैलता है। वायरस वाली ये बूंदें किसी सतह पर गिरने के बाद संक्रमण के प्रसार का सोर्स बन जाती हैं। फिजिक्स ऑफ फ्लूइड्स नामक पत्रिका में प्रकाशित इस अध्ययन में अनुसंधानकर्ताओं ने प्लास्टिक, कांच, कागज और कपड़े जैसी सतहों पर इन बूंदों के सूखने का विश्लेषण किया। इसमें पाया गया कि ये बूंदें प्लास्टिक और कांच की तुलना में कागज और कपड़े पर ज्यादा जल्दी सूखती हैं। रिसर्च के मुताबिक वायरस कांच पर 4 दिनों तक और प्लास्टिक और स्टेनलेस स्टील पर 7 दिनों तक जिंदा रह सकता है। इस अध्ययन के ऑथर IIT Bombay के संघमित्रो चटर्जी के अनुसार अपने अध्ययन के आधार पर ये सिफारिश करते हैं कि अस्पतालों और कार्यालयों में कांच, स्टेनलेस स्टील या लैमिनेटेड लकड़ी से बने फर्नीचर को कपड़े से ढक दिया जाए ताकि स्पर्श में आने पर संक्रमण का जोखिम कम हो। वैसे यहाँ एक बात जरूर साफ कर दें कि OnlyMyHealth coronavirus से जुड़े किसी भी दावे की पुष्टि नहीं करता है। OnlyMyHealth के वीडियोस सिर्फ और सिर्फ जानकारी के लिए हैं।